हेलो एवरिवन कैसे हैं आप आज हम SCRT की तरफ से दी जाने वाली कक्सातीन हिंदी पठन अभियान की कारेपत्री का करम संख्या 48 हल करेंगे जो की 17 मार्च 2022 की है बच्चो ये नोवे सप्ता की वर्क सीट है और इसकी थीम है मैमने की समझदारी तो चलिए वर्क सीट हल करते हैं नमस्ते प्यारे बच्चो आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्त और खोसोंगे बच्चो हम अपनी नानी से बहुत प्यार करते हैं एक बार एक मैमने को भी अपनी नानी की बहुत याद आ रही थी तो वह नानी से मिलने नानी के घर की तरफ निकल पड़ा लेकिन नानी का गर जंगल के दूसरी ओर होता है आए नीचे दी गई कहानी को पड़ते हैं वह देखते हैं कि जंगल में उसकी मुलाकात किस से होती है तो बच्चों यहां पर एक मैमनी की कहानी दी गई है कि एक मैमना अपनी नानी से के लिए नानी के घर की तरफ निकल पड़ता है लेकिन नानी का घर जो है जंगल के दूसरी और होता है तो चलिए कहानी पड़ते हैं और जानते हैं कि उस मैमने को जंगल में कौन-कौन मिलता है एक बार एक मैमना जंगल में अपनी नानी के घर जाने की सोचता है बच्चों पता है लास्ते में उसे कौन-कौन मिलता है उसे सबसे पहले मिलता है भेडिया जैसे ही भेडिया उसे खाने को बढ़ता है वह भेडिये से कहता है नानी के घर जाऊंगा दूद मलाइक खाऊंगा मोटा होकर आऊंगा इतना सुनकर भेडिया उसे जाने देता है आगे उसे मिलते हैं शेर और उसके बाद चीता फिर से मैमना वही बात कहता है नानी के घर जाओंगा दूद मलाई खाओंगा मोटा होकर आओंगा अब सब को लगता है कि जब मैमना मोटा होकर वापिस आएगा हम तभी उसे खाएंगे और सब उसे नानी के घर जाने देते हैं लेकिन मैमना बड़ा समझदार था नानी के घर से वह एक ढोल के अंदर बैठ गया और लुड़कता हुआ सुरक्षित घर आ गया तो बच्चो कैसे लगी मैमने की कहानी आपको चले कहानी पढ़ने के बाद अब नीचे दिएगे प्रस्नों को करते हैं प्रस्न एक बच्चो अपने दादा दादी नानानी के लिए एक ग्रेटिंग कार्ड बनाईए उसमें एक प्यारा सा संदेज लिखिए और अपने शिक्षक शिक्षिका के साथ साजह कीजिए आपके दादा दादी नानानी को आपका कार्ड कैसा लगा तो बच्चो यहाँ पर आप अपने दादा दादी या नानानी के लिए ग्रेटिंग कार्ड बनाएंगे और उस पर एक प्यारा सा संदेज लिखेंगे तो सभी बच्चे यह कारे स्वैम करेंगे आपकी स्वीधा के लिए मैंने यहाँ पर ग्रेटिंग कार्ड लगा दिया है और उस पर संदेज लिख दिया है चलिए आगे बढ़ते हैं प्रेशन दो होली का तिवहार आने वाला है बच्चो लिखकर बताईए कि आपको होली में क्या खाना अच्छा लगता है लिखकर बताईए तो बच्चो आपको पता है कि होली का तिवहार आने वाला है तो आपको यहां बताना है कि आपको होली में क्या खाना अच्छा लगता है सबी बच्चे अपनी पसंद की खाने की चीजों के नाम यहां लिख सकते हैं आपकी सुविधा के लिए मैं यहां लिख रहा हूँ मुझे होली पर गुजिया खाना पकोड़े खाना और सबसे ज़्यादा पसंद तो धिवल्ले खाना है तो आप भी उन चीजों के नाम यहां लिखेंगे जो आपको खाना अच्छा लगता है चलिए आगे बढ़ते हैं आओ बात चीत करें प्यारे बच्चों साथ दिये गए चितर को ध्यान से देखिए आपको क्या लगता है कि चितर में दिख रहे बच्चे आपस में क्या बाते कर रहे होंगे अनुमान लगा कर उसके समवाद बाचीत को उंची आवाज में बोलिए और अपने अध्यापक अध्यापिका को बताएगे तो बच्चों यहाँ पर कहा गया है कि जो साथ दिया गया चित्र है उसे आप ध्यान पूरवक देखिए और चित्र में देखकर बच्चों के आपको समवाद लिखने हैं और उन्हें तेज अवाज में बोलना है आप देख सकते हैं यहाँ चित्र में चार बच्चे दिखाए गए है यह लड़की कह रही होगी मोहन क्या तुम हमारे साथ खेलोगे जो यह लड़का है इसका नाम मोहन होगा तो यह लड़का कहता है नहीं मैं नहीं खेल सकता मैं ठंसे काप रहा हूँ अब यहाँ यह लड़का कह रहा होगा आओ बारिस में खेलें और मजा करें तो वह उसकी सायद भेहन हो सकती है और कह रही होगी हाँ भाईया आप सही कह रही हैं चलो बारिस में खेलते हैं और मजे करते हैं तो बच्चों आप भी इसी परकार इन बच्चों के समवाद यहां लिखेंगे तो बच्चों यह वर्कशीट यहां कम्पलीट होती है अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें अन्य विश्यों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल नौलेज किंगडम थैंक यू